एक छात्र नेता के रूप में Emergency के समय कारावास में, उसके बाद राजनीति में, हर जगह उन्होंने एक अपनी अमिट छाप हम सबके सामने छोड़ी। और विशेष रूप से जिस रोल में वो थे, फिर बिल्कुल कम उम्र में जिस समय सारा बोफोर्स का मामला बना, उस समय वीपी सिंह सरकार ने एक जिम्मेदारी उनको अधिवक्ता के रूप में दी। उस समय का उनका कंट्रीब्यूशन हो या Lawyer करके देश के अलग अलग मामलों में उनका कंट्रीब्यूशन हो, मैं ऐसा मानता हूं कि उस कंट्रीब्यूशन के कारण लीगल फील्ड में उनको मानने वाले, उनसे दोस्ती रखने वाले, उनसे प्रेरित होने वाले बहुत लोग हमको देखने को मिलते हैं। एक राजनेता के रूप में उनको मंत्री के रूप में भी हमने देखा, विपक्ष के नेता के रूप में भी हमने देखा। और विपक्ष के नेता के रूप में उस समय की सरकार पर जिस समय वो हमला बोलते थे, मुझे ऐसा लगता है कि पूरा देश टेलीविजन के सामने चिपक कर बैठता था और किसी भी चीज को सुलझा कर बोलना, चाहे वो फाइनेंस की हो या किसी कानून की हो, कठिन चीज को इतने साधारण शब्दों में वो बता देते थे कि जिसको टेक्निकल टर्मिनोलॉजी नहीं समझते, ऐसे व्यक्ति को भी चीज बिल्कुल ध्यान में आती थी। और उस समय जो वातावरण उन्होंने तैयार किया, लेकिन जिसका भाभी जी ने जिक्र किया कि जिस सरकार के खिलाफ इतना बड़ा वातावरण उन्होंने तैयार किया, उनके सभी लोगों से व्यक्तिगत संबंध उनके कभी खराब नहीं हुए, क्योंकि वो लोग भी जानते थे कि अरुण जी विपक्ष के नेता के रूप में अपना काम कर रहे हैं, वो व्यक्तिगत दुश्मनी रखने वालों में से नहीं है। और मुझे लगता है कि उस समय के सारे उनके भाषण जो है वो बहुत पॉपुलर हुए।